इंडिया की one of the oldest, most prestigious and renowned university Delhi University से B.Ed करने के लिए यह जरूरी है कि ग्रेजुएशन में आपका मिनिमम 50% मार्क्स हो, और कोई भी ऐसा कैंडिडेट है जिसका किसी कारणवश ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स नहीं आ पाया है और उसने समय रहते मास्टर्स कर लिया है, पीजी की डिग्री ले लिया है, तो उसका फॉर्म पीजी की डिग्री के बेसिस पर भी फिल किया जा सकता है, प्रोवाइडेड उसने पीजी में 50% मार्क्स स्कोर कर रखा हो। वैसे तो 99% कैंडिडेट्स ग्रेजुएशन के बेसिस पर ही फॉर्म फिल करते हैं, बहुत कम कैंडिडेट ऐसे होते हैं जिनका 50% से कम मार्क्स हो। अगर किसी का 50% से कम है, अगर आपने पीजी कर रखा है तो भी आप अपना पीजी के बेसिस पर फॉर्म फिल कर सकते हो। और कोई कैंडिडेट ऐसा है जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आ रहा है, टेक्निकल डिग्री के बैकग्राउंड वाला है, तो उनके लिए जरूरी है कि उनका 55% मार्क्स होना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, ग्रेजुएशन में महज 50% मार्क्स केवल इकलौता क्राइटेरिया नहीं है डीयू से B.Ed करने के लिए, और भी कई कंडीशंस हैं जो आपको फुलफिल करना है। सबसे पहली चीज तो तुम्हें किस सब्जेक्ट में B.Ed करना है ये तुम नहीं डिसाइड करोगे, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी बताएगी कि देखो भाई ये लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स हैं जिसमें हम B.Ed कराते हैं, केवल इन्हीं पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में से तुम B.Ed कर सकते हो, और वो भी हर सब्जेक्ट के हिसाब से हम Eligibility बताएंगे कि क्या Eligibility क्राइटेरिया है। अगर तुम उसमें सेट बैठ रहे हो तभी तुम B.Ed कर सकते हो दिल्ली यूनिवर्सिटी से, अदरवाइज नहीं कर सकते हो। तो बेसिकली है क्या, आप इधर मत देखिए, ठीक है, इसको अभी थोड़ी देर के लिए इग्नोर करो। बेसिकली है क्या कि अगर आपको डीयू से B.Ed करना है तो ये वाला जो लिस्ट दिख रहा है केवल यही वो सब्जेक्ट्स हैं जिसमें आप डीयू से B.Ed कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आप ये देख लो कि ये जो सब्जेक्ट है आपने अपने ग्रेजुएशन के रिजल्ट में या कोई पोस्ट ग्रेजुएशन के बेसिस पर फिल कर रहा है तो पोस्ट ग्रेजुएशन के रिजल्ट में आपने पढ़ रखा है कि नहीं। तो केवल इन्हीं सब्जेक्ट्स में से, केवल इन इन सब्जेक्ट्स में से ही, केवल इन्हीं सब्जेक्ट्स में ही डीयू में B.Ed होता है। और ये जरूरी है, और ये जरूरी है कि जो भी सब्जेक्ट इनमें से आप चूज करोगे, जो भी सब्जेक्ट आप इनमें से चूज करोगे वो सब्जेक्ट न्यूनतम, ध्यान दीजिएगा मिनिमम बोला जा रहा है, न्यूनतम 200 मार्क्स का एटलीस्ट पढ़ रखा हो, 200 मार्क्स का एटलीस्ट पढ़ रखा हो अपने क्वालिफाइंग डिग्री में। अगर आपका क्वालिफाइंग डिग्री ग्रेजुएशन है तो जरूरी है कि जो भी सब्जेक्ट आप B.Ed करने के लिए चूज कर रहे हो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को आपने अपने ग्रेजुएशन में या पोस्ट ग्रेजुएशन में मिनिमम 200 मार्क्स का श्योर शॉट पढ़ रखा हो, तभी आप उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में B.Ed का फॉर्म फिल कर सकते हो। तो लेट से तुमने मान लो ग्रेजुएशन में इंग्लिश पढ़ रखा है तो जरूरी है कि मिनिमम 200 मार्क्स का पढ़ रखा हो। लेट से कि तुमने इसमें से कोई सब्जेक्ट में से बीए किया है, अब तुम मान लो, अ, बीए प्रोग्राम किए हो, अब तुम देखो कि इनमें से कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जो तुमने मिनिमम 200 मार्क्स का पढ़ रखा हो, तो कोई सा भी इसमें से सब्जेक्ट आप चूज कर लो जिसमें आपको B.Ed करना है, अपना रिजल्ट उठाओ ग्रेजुएशन का, जो भी आपका क्वालिफाइंग डिग्री वाला रिजल्ट है उठाओ उसको, और उस रिजल्ट को देखो कि क्या जिस भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में तुम B.Ed करने के लिए दिल्ली यूनिवर्सिटी से सोच रहे हो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को तुमने 200 मार्क्स का पढ़ रखा है कि नहीं। अगर उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को मिनिमम आपने अपने क्वालिफाइंग डिग्री में 200 मार्क्स का पढ़ रखा है तो आप बिल्कुल उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से DU B.Ed का फॉर्म फिल कर सकते हो। लेकिन इसमें एक तीसरा क्राइटेरिया और है। सबसे पहले तो क्वालिफाइंग डिग्री में 50% होना चाहिए, प्लस जिस सब्जेक्ट से आप B.Ed कर रहे हो, जब उस सब्जेक्ट को B.Ed के लिए चूज करोगे तो जरूरी है कि वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट मिनिमम, ध्यान दीजिएगा, मिनिमम 200 मार्क्स का पढ़ा होना चाहिए। आप 500 नंबर का भी पढ़ सकते हो, 700 नंबर का भी पढ़ सकते हो। और ध्यान देना, बेसिकली है क्या ना, ओवरऑल कोर्स में पूरे ग्रेजुएशन में एक पर्टिकुलर सेमेस्टर और ईयर में अच्छे अच्छे लोगों का 200 का टोटल पेपर नहीं होता है। तो जरूरी है कि पूरे कोर्स में, पूरे थ्रू आउट द डिग्री में वो सब्जेक्ट मिनिमम आपने 200 मार्क्स का पढ़ रखा हो। और जो तीसरा कंडीशन है, इस पर्टिकुलर जो सब्जेक्ट है ना जिसको आपने मिनिमम 200 मार्क्स का पढ़ रखा है, उसमें भी मिनिमम आपने 50% स्कोर कर रखा हो। तो लेट्स से कि अगर तुमने सब्जेक्ट मान लो पढ़ा है 500 नंबर का, तो ये जरूरी है कि उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में मिनिमम 250 भी आपने स्कोर कर रखा हो। अगर मिनिमम उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में 50% स्कोर नहीं है तो आप नॉट एलिजिबल हो जाओगे। तो दो तीन तरह का क्राइटेरिया है, DU B.Ed में मैच करेगा तभी आप किसी उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से डीयू में B.Ed कर पाओगे। बाकी Delhi Bytes is the oldest and most trusted platform for DU B.Ed. Delhi Bytes के बहुत सारे सेमिनार वगैरह भी होते हैं एस्पायरिंग टीचर्स के लिए दिल्ली में, और बहुत सारे हमारे वेबिनार मीट भी होते हैं जहां पर टीचिंग फील्ड के regarding complete holistic throughout guidance मिलता है। Not just preparation, in fact government job, in fact private job, in fact teaching abroad, इन सब के रिगार्डिंग टाइम टू टाइम बहुत सारे वेबिनार और सेमिनार होते हैं, उसके रिगार्डिंग आपको गाइडेंस मिलता रहेगा, जिसके लिए Teacher Education Resource वाला Telegram ग्रुप मस्ट है ज्वाइन करना अगर आप टीचर बनने के लिए सोच रहे हैं तो। Do join Teacher Education Resource Telegram group, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इसके बाद भी कोई डाउट और क्वेरी रह जाए तो आप मेरे से Instagram पर जुड़ सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर ये यूजर आईडी आप Instagram पर सर्च करें। शुरुआत में मैंने बोला था कि बहुत प्रेस्टीजियस, रिनाउंड, प्रेस्टीजियस और रिनाउंड इसलिए है दिल्ली यूनिवर्सिटी। पहला चीज तो दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड सो कॉल्ड डिस्टेंस से B.Ed नहीं होता है, प्राइवेट कॉलेजेस नहीं है, और दिल्ली यूनिवर्सिटी से जो B.Ed होता है रेगुलर बेसिस पर होता है, रिगरस बेसिस पर क्लासेस चलती हैं सुबह से शाम। आपका अटेंडेंस भी अच्छा खासा होना चाहिए, 80% से ऊपर अटेंडेंस रहेगा तभी आपको एडमिट कार्ड वगैरह ये लोग देते हैं। तो बहुत तरह के बुनियादी इन्होंने रूल्स सेट कर रखे हैं, और उन रूल्स से क्या होता है कि बहुत अच्छे टीचर बन के निकलते हैं लोग, तो बहुत अच्छा जॉब अपॉर्चुनिटी रहता है डीयू से B.Ed करने पर। अब समस्या ये है कि बहुत ज्यादा एफिलिएटेड कॉलेज नहीं है, कोई प्राइवेट कॉलेज नहीं है, डिस्टेंस से कुछ एफिलिएटेड नहीं है, तो डीयू में मात्र 438 सीट है, पहले 350 सीटें ही थी, वो ईडब्ल्यूएस कोटा के बाद 438 सीट बढ़ाया गया है। अब ध्यान देना, ये जो 438 सीट बढ़ाया गया है ना, इसमें भी 125 सीट तो केवल और केवल होम साइंस के लिए है, जिसमें केवल और केवल फीमेल्स ही एडमिशन ले सकती हैं, केवल गर्ल्स ही इसमें एडमिशन ले सकती हैं। तो जो भी नॉर्मल कैंडिडेट पहले तो 125 तुम ऐसे ही माइनस कर दो। और ध्यान देना, हर लड़की नहीं एडमिशन ले सकती है, गर्ल भी वो जिसने होम साइंस में बीएससी किया हो, होम साइंस में बीएससी किया हो, तो 90% कैंडिडेट ऐसे ही बाहर जाते हैं, 125 सीट तो ऐसे ही काट दो। तो कॉमन कंपटीशन के लिए मात्र जो सीट्स बचता है एक डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, जिसको सीआईई के नाम से भी जाना जाता है, सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन, जो कि 1947 में फॉर्म हुआ था आजादी के साथ ही। तो ये one of the oldest India का B.Ed का कॉलेज है, एजुकेशन डिपार्टमेंट का कॉलेज है, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, जिसमें टोटल 125 सीट है। ये कोएड है, इसमें मेल फीमेल दोनों पढ़ते हैं। फिर Maharshi Valmiki college of education, इसमें भी 125 सीट है, ये कोएड है, इसमें मेल फीमेल दोनों पढ़ते हैं। फिर ये तीसरा एसपीएम है, केवल और केवल गर्ल्स को डेडिकेटेड है, जिसमें केवल और केवल 63 सीट्स हैं। और किसी को बहुत सब्जेक्ट के हिसाब से, पेडागॉजी के हिसाब से ये सीट डिस्ट्रीब्यूशन समझना है तो आप इस लिस्ट को देख सकते हैं। ये पेडागॉजी पेडागॉजी है क्या है जो मैं बार बार कह रहा हूं। देखो B.Ed में ना पेडागॉजी टर्म बहुत कॉमनली यूज होता है। इसका सिंपल सा मतलब होता है जिस भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के आप टीचर बनोगे वो आपका पेडागॉजी सब्जेक्ट है। तो अलग अलग पेडागॉजी सब्जेक्ट के हिसाब से कितना कितना सीट है DU में, ये आप देख सकते हो। और ध्यान दीजिएगा, DU B.Ed का मार्केट में बहुत सारा फर्जी प्रीवियस ईयर पेपर सर्कुलेट होता है, क्योंकि इसका प्रीवियस ईयर पेपर इतना इजीली अवेलेबल नहीं होता। तो Delhi Bytes खुद पांच साल से छह साल से पिछले प्रिपेयर करा रहा है, तो इसका ओरिजिनल पीडीएफ पेपर आपको चाहिए होगा तो आप Delhi Bytes के ऐप में जाओ, वहां से डाउनलोड कर सकते हो पेपर। और Delhi Bytes का ऐप डाउनलोड करने के लिए गूगल के प्ले स्टोर में जाना है, Delhi Bytes सर्च करना। हमारे ऐप में कोई भी परफॉर्मेंस बूस्टर रिसोर्स आप परचेज करने जाओगे तो सबसे पहला आपको पीवाईक्यू फ्री मिल जाएगा। In fact past three to four years जब से पेपर ऑनलाइन हो रहा है तो हम क्या करते हैं कि Delhi Bytes के ऐप में आपको सारा paper online free of cost मिल जाएगा, प्रीवियस ईयर पेपर, जिसको आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो free of cost Delhi Bytes के ऐप में जाकर, या फिर सीधा गूगल पर Delhi Bytes सर्च करो, सबसे टॉप पर Delhi Bytes आएगा। Delhi Bytes के वेबसाइट पर भी जाकर आप सेम फैसिलिटी अवेल कर सकते हो, अगर इनकेस कोई ऐसा है जिसके फोन में ऐप इंस्टॉल करने के लिए मेमोरी ना हो तो। खैर आ जाते हैं कॉलेजेस एंड फी पर। जैसा कि मैंने बताया DU में टोटल चार कॉलेज है, department of education, central institute of education CI, coed है, मेल फीमेल दोनों के लिए। Maharshi Valmiki college of education same बहुत अच्छा कॉलेज है, बहुत अच्छा एजुकेशन है यहाँ पर, मेल फीमेल दोनों के लिए। लेडी इरविन और श्यामा प्रसाद मुखर्जी दोनों गर्ल्स के लिए है। फी ये चेंज हुआ है, 5170 से बढ़ा के लगभग छह हजार रुपए, साढ़े छह हजार रुपए कर दिया गया है, इस साल से बढ़ा दिया गया है। ध्यान दीजिएगा ये जो टोटल फी आपको दिख रहा है ना, ये पूरे B.Ed के कोर्स का एनुअल फी है, पूरे साल भर का फी है मात्र। एमबीसीई में भी फी बढ़ाया गया, लगभग नौ हजार रुपए फी कर दिया गया है, तो पांच सौ हजार रुपए फीस सभी कॉलेजेस में बढ़ा है। ये बढ़ाने के बाद फीस है, अदरवाइज पास्ट ईयर तक पांच हजार, छह हजार, सात हजार, आठ हजार रुपए ही DU का फीस था, जो भी इनके मेजर जो दोनों कॉलेज हैं।
2023 से DU B.Ed का पेपर CUET करवाता है। अब दिल्ली यूनिवर्सिटी अपना पेपर खुद नहीं कराता। ध्यान दीजिएगा, कोई जरूरी नहीं है कि सभी central universities अपना एडमिशन CUET के थ्रू ही लेती हो, लेकिन दिल्ली यूनिवर्सिटी तो CUET के थ्रू लेता है, ये बहुत क्लियर है। तो बेसिकली है क्या ना, DU B.Ed का फॉर्म फिल करने के लिए बेसिकली आपको CUET का पेपर देना होगा, और CUET कोई यूनिवर्सिटी नहीं है, CUET सिर्फ एक पेपर है, वहां पर एक पर्टिकुलर पेपर कोड आपको मिल जाएगा। उस पर्टिकुलर पेपर कोड का जब आप पेपर दोगे तो उस पर्टिकुलर पेपर कोड में जो भी आपका मेरिट बनेगा, जो भी कट ऑफ जारी होगा, लिस्ट जो स्टूडेंट्स जारी होगा जिसमें आपका मेरिट बनेगा, उस पर्टिकुलर मेरिट के बेसिस पर उस पर्टिकुलर पेपर कोड के रिजल्ट से तमाम अलग-अलग यूनिवर्सिटीज है जो अपना अपना एडमिशन लेती हैं। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी भी CUET के पेपर कोड से अपना एडमिशन लेता है। तो बेसिकली है क्या कि जो डीयू में फॉलो होता है, जो पेपर कोड हमें देखने के लिए मिलता है, normal commerce, Punjabi, Urdu, home science वाले पेडागॉजी के जो स्टूडेंट्स हैं उनको जो CUET का पेपर कोड चुनना होता है वो C O Q P zero three होता है। उसी तरह B.Ed. सोशल साइंस का C O Q P zero four होता है, लैंग्वेज का फाइव होता है, मैथ का जीरो सिक्स होता है, साइंस का जो है जीरो सेवन होता है। और आपके स्क्रीन पर ही जो पेपर स्ट्रक्चर दिख रहा है, बेसिकली यही paper structure Delhi university follow करती है अपने एग्जाम में, यही सिलेबस है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और हाँ, कई जगह आप यूट्यूब पर सर्च करोगे तो वहां पर पार्ट ए भी दिया रहेगा। ये पार्ट ए 2023 तक पूछता था, 2024 के पेपर के लिए ये पार्ट ए हटा दिया गया है। तो केवल ये डोमेन स्पेसिफिक डोमेन नॉलेज वाले क्वेश्चन ही आप लोगों से पूछे जाएंगे। तो ये, ये जो 75 दिख रहा है ना, ये जो 75 आपको जगह जगह देखने के लिए मिल रहा है, केवल डोमेन नॉलेज वाले आपके क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ये पार्ट ए नहीं पूछा जाएगा इसमें। तो डिपेंडिंग ऑन योर सब्जेक्ट, जैसा कि शुरुआत में मैंने बताया कि जो इस भी पर्टिकुलर पेडागॉजी से आप एलिजिबल हो, आप चेक कर लो, वो पेपर कोड यहां पर ऊपर मेंशन्ड है, उस पर्टिकुलर पेपर कोड को CUET का फॉर्म फिल करते समय आपको चूज करना होगा। डिटेल में समझने के लिए सिलेबस मेरा क्या है, टॉपिक वाइज क्या है, कैसे पढ़ें, क्या करें, चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए। One of the most important playlist है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे कमेंट में मैं इस प्लेलिस्ट को पिन कर दूंगा। CUET DU B.Ed. 2024 वाला प्लेलिस्ट जरूर से देख लेना। सभी अलग-अलग पेडागॉजी के हिसाब से सिलेबस डिटेल में मेंशन है, गो थ्रू इट, सभी डाउट और क्वेरी आपके क्लियर हो जाएंगे। बाकी आप Delhi Bytes का ऐप इंस्टॉल करके परफॉर्मेंस बूस्टर रिसोर्स भी परचेज कर सकते हैं मात्र टू ट्रिपल नाइन में, जहां पर Delhi Bytes का एक नोट्स है जिसका टाइटल है संपूर्ण, जो कि 99% प्रिपरेशन आपका एकदम ट्रैक पर लाके चीजों को परफेक्ट कर देगा। प्रीवियस ईयर पेपर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे और तमाम और मॉक टेस्ट भी संपूर्ण में मिलते हैं जो आप सब प्रैक्टिस कर सकते हैं depending on pedagogy to pedagogy. आप देखिए कि आप किस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के हो, तो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का रिसोर्स मटेरियल ही आप Delhi Bytes के ऐप से लोगे। लाइक साइंस के हो तो साइंस वाला लो, मैथ के हो तो मैथ वाला लो, लैंग्वेज के हो तो लैंग्वेज वाला लो, सोशल साइंस के सोशल साइंस वाला लो, C O Q P zero three वाले C O Q P zero three वाला लो। इसमें बेसिकली मॉक टेस्ट प्रोवाइड किया जाता है, नोट्स वगैरह प्रोवाइड किया जाता है। ये लाइव क्लासेस के लिए नहीं है, performance booster resource live classes के लिए नहीं है। Delhi Bytes की लाइव क्लासेस गूगल मीट पर चलती है, उसका डिटेल आपको सेपरेटली देखने के लिए मिलेगा। ये आप ऐप में जाके टू ट्रिपल नाइन में डाउनलोड करके नोट्स पढ़ सकते हो, मॉक टेस्ट वगैरह देकर अपना लेवल चेक कर सकते हो, पीवाईक्यू वगैरह आप सारा कुछ देकर फ्री ऑफ कॉस्ट पीवाईक्यू आप दे सकते हो, उसको आप प्रैक्टिस कर सकते हो, सो दैट सभी कैंडिडेट को एक मिनिमम बेसिक रिसोर्स मिल जाए और आप अपना लेवल गेज कर पाओ। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली,
दिल से, दिल से, सीटेड मतलब, सीटेड मतलब।
Okay, so subscribe to Delhi Bytes, stay tuned, stay updated, do comment your views. God bless you all and have a nice day. सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, do join them.